हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का Competition Community में स्वागत करती हूँ। Competition Community के इस प्लेटफॉर्म में जहाँ मैं एमसीक्यू के थ्रू आपको छोटे-छोटे टॉपिक्स जो है वो पूरे कवर कराऊंगी, तो मैंने सोचा है कि क्यों ना इसका नाम थोड़ा सा बदल दिया जाए। है तो ये फास्ट ट्रैक रिवीजन की तरह ही लैंग्वेज में इसके अंतर्गत हम सारे उन सारे नियमों को जानेंगे जो एमसीक्यू के माध्यम से टॉपिक को कवर करेगा। तो आज से इस हिंदी एफटीआर का नाम होगा लैंग्वेज मंत्रा, जिसके अंतर्गत छोटे-छोटे बारीकी से बारीकी चीज़ों को आपके एमसीक्यू को सॉल्व करने में आपकी मदद करेगा। आज का Lecture का जो टॉपिक है वो टॉपिक आखिर क्या है, तो आज के इस Lecture टॉपिक के अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं वर्णमाला और वर्तनी से संबंधित प्रश्नों को। वर्णमाला आखिर क्या है और वर्तनी योजना क्या होती है, इससे संबंधित प्रश्न न केवल CGPSC Pre में, न केवल व्यापम में, अब तो ये सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है CGPSC mains के अंतर्गत, जहां आपको डेफिनेशंस और वर्ण से संबंधित प्रश्न आपको पूछे जाने लगे हैं। तो बहुत बेसिक चीजों को हम लेकर चलेंगे। तो आखिर वर्ण क्या होते हैं और वर्ण से संबंधित एक होता है अक्षर, आखिर ये क्या होते हैं। तो सबसे पहले टॉपिक शुरू करने से पहले मैं चीजों को आपको बतलाऊंगी कि हमने जब हिंदी के अंतर्गत वर्णमाला को लिया तो हमारे द्वारा देवनागरी से कितने वर्ण अक्षर को लिए गए, बावन वर्ण को लिए गए। और क्या कहा गया कि यहाँ तेरह प्रकार के स्वर होते हैं और उनचालीस प्रकार का हमारे लिए व्यंजन होता है। यानी कि वॉवेल्स की कैटेगरी हिंद आपके संस्कृत में आपके माने गए थर्टीन और कॉन्सोनेंट माने गए हैं आपके थर्टी नाइन, ठीक है। लेकिन जब मानक वर्तनी का प्रयोग किया गया तो शासन के द्वारा जब मानक वर्ण के प्रयोग किए गए तो मानक वर्तनी के अनुसार कितने प्रकार के वर्ण प्रयोग किए जाते हैं, तो 46 लेटर्स जो हैं वो यूज किए जाते हैं। इस 46 लेटर्स में हम अगर इसको तोड़ने की बात करें तो यहाँ पर हमारे लिए 11 प्रकार के स्वर होते हैं, ठीक है, और 35 प्रकार का व्यंजन जो है वो माना जाता है, ठीक है। और इस तरह देखा जाए तो देवनागरी में बावन वर्ण अक्षर हैं और उन्हीं देवनागरी के बावन वर्ण अक्षरों का इस्तेमाल हम हिंदी भाषा को लिखने के लिए करते हैं, जिसमें मानक वर्णों की संख्या हिंदी वर्णमाला के अनुसार ग्यारह स्वर और आपके उनचास पैंतीस व्यंजन से मानी जाती है। कुछ किताबों के अनुसार आपके चौवालीस प्रकार के वर्ण जो है वो माने जाते हैं। अब इन सभी में देखा जाए तो मानक वर्तनी के अनुसार क्या कहा गया है, ग्यारह प्रकार के आपके स्वर हैं, दो प्रकार का आपका अयोग वाह है, ठीक है, साथ ही आपके पच्चीस प्रकार के स्पर्श व्यंजन हो जाते हैं, ठीक है, दो प्रकार का द्विगुण व्यंजन हो जाता है जिसे द्विस्पृष्ट उत्क्षिप्त वर्ण भी कहते हैं, चार प्रकार के आपके अंतः इस व्यंजन हो जाते हैं, चार प्रकार का आपका ऊष्म वर्ण हो जाता है और इसमें जो गिना नहीं जाता वो चार प्रकार का हमारे लिए संयुक्त व्यंजन होता है, ठीक है। और इस तरह देखा जाए तो हमारे लिए वर्ण जो है पूरी तरह से बांटे गए हैं। इन्हीं वर्ण में अब हम कहेंगे कि वर्ण क्या होते हैं और अक्षर क्या होते हैं, तो समझने वाली बात है, जब किसी भाषा का कोई व्यक्ति मौखिक उच्चारण करता है तो वक्ता के द्वारा जो बोला जाता है श्रोता के कानों तक पहुंचती है, तो श्रोता के कानों तक जो पहुंचता है उसे हम कहते हैं ध्वनि, ठीक है। जब इस ध्वनि को आड़ा, तिरछा और खड़ा वक्र आकार दे दिया जाता है तो इसे वर्ण कहा जाता है। मौखिक उच्चारण में ध्वनि को भाषा की सबसे छोटी लघु इकाई कहते हैं, लेकिन लिखित प्रयोग में वर्ण को भाषा की सबसे छोटी लघु इकाई कहा जाता है। ये वर्ण क्या होते हैं? ये वर्ण हमारे लिए हैं स्वर, और स्वर और व्यंजन के मध्य की कड़ी है हमारा अयोगवाह, ठीक है। और स्वर की सहायता से पूरे होने वाला हलंत है हमारे लिए व्यंजन, ठीक है। तो कहने का मतलब कि जितने भी स्वर हैं, जैसे कि अ, ई, उ, ये सारे जो स्वर हैं इनको, और जो हलंत वाले वर्ण हैं जैसे क, ख, ग, घ अगर कहता है तो हलंत वाले तत्व को जो व्यंजन है, ठीक है। तो कहने का मतलब कि जो स्वर और व्यंजन है, यानी कि स्वर और स्वर रहित है ना वर्ण होते हैं, ठीक है। स्वयं स्वरों को और स्वर रहित व्यंजन को क्या कहा जाता है? वर्ण कहा जाता है। लेकिन अगर इसी वर्ण में, अगर इसी वर्ण में व्यंजन के साथ में स्वर मिल जाता है और वह पूरा हो जाता है, तब इसे अक्षर कहा जाने लगता है। तो कहने का मतलब क्या है कि स्वर रहित को हम वर्ण कहेंगे और स्वर सहित वर्ण को हम क्या कहते हैं? अक्षर के नाम से पुकारते हैं। और इस तरह हिंदी के अंतर्गत जो बावन वर्ण अक्षर है उसे वर्णमाला में बांटा गया है। तो वर्ण जो है, वर्ण का समूह, वर्ण का समूह क्या कहलाती है हमारे लिए? वर्णमाला कहलाती है। हिंदी के अनुसार वर्णमाला को तीन भाग में बांटा गया। एक बांटा गया है हमारे लिए स्वर, दूसरा बांटा गया हमारे लिए आपका व्यंजन, और स्वर और व्यंजन के मध्य आता है हमारा अयोगवाह, ठीक है। इसी के अंतर्गत आपको तमाम प्रकार के प्रश्न जो है वो पूछे जाते हैं। तो स्वर क्या होते हैं? स्वर स्वतंत्र वर्णाक्षर होते हैं जो बगैर किसी बाधा या परेशानी के कंठ से इसका उच्चारण किया जाता है। ये स्वर सबसे बड़े सहायक होते हैं किसी भी व्यंजन को पूरा करने के। स्वर का एक वास्तविक रूप होता है, ये स्वर का वास्तविक रूप है, लेकिन इसका एक मात्रिक रूप होता है जहां अ की मात्रा नहीं होती, आ की मात्रा, छोटा ई आपका बड़ा ई, इसी प्रकार छोटा उ, बड़ा उ, ऋषि का री, एड़ी का ए, ऐनक का ए, ओखली का ओ और औरत का औ। ये स्वर की हमारे मात्रिक रूप कहलाते हैं।
ठीक है। और ये जो है हमारे लिए स्वर का वास्तविक रूप कहलाता है। जब ये स्वतंत्र अवस्था में होते हैं तो वास्तविक रूप में होते हैं, लेकिन अगर किसी व्यंजन के साथ जाते हैं तब ये अपने वास्तविक रूप से मात्रिक रूप में बदल जाते हैं। इस स्वर के कुछ आधार हैं। स्वर के आधार पर सबसे पहले अगर देखा जाए तो हम इसे मात्रा के आधार पर बांटते हैं। दूसरा हम बांटते हैं इसे उच्चारण स्थान के आधार पर, ठीक है। इसी प्रकार हम बांटते हैं इसे उच्चारण के आधार पर, मात्रा के आधार पर, इसी प्रकार रचना के आधार पर बांटते हैं, ठीक है। एक बांटा जाता है मुखाकृति के आधार पर, ठीक है, और एक बांटा जाता है हमारे लिए ओष्ठाकृति के आधार पर, मुखाकृति के आधार पर, और एक बांटा जाता है ओष्ठाकृति के आधार पर। इन सबसे हटकर हम एक सेकेंडरी फॉर्म में और बांटते हैं, जिसमें हम बांटते हैं आपका सजातीय स्वर, ठीक है, और एक होता है हमारे लिए विजातीय स्वर, ठीक है, और एक होता है हमारे लिए नासिक्य स्वर, ठीक है ना, और एक होता है हमारे लिए निरनुनासिक्य स्वर, ठीक है। अब आप कहेंगे कि ये क्या होते हैं, तो ध्यान से समझने वाली बात है कि इसी में से आपके तमाम प्रकार के प्रश्न जो है वो बन जाते हैं। जब किसी स्वर का उच्चारण किया जाता है तो स्वर के उच्चारण में लगने वाला समय उसे बनाता है मात्रा का आधार। इसे हम श्वास वायु का आधार भी कह सकते हैं। इसे हम आपके एग्जाम्पल के तौर पर श्वास वायु का आधार न कहकर हम इसे मात्रा या उच्चारण काल का आधार कहते हैं। इस मात्रा के आधार पर तीन प्रकार के स्वर पाए जाते हैं, जहां आपके हो जाते हैं लघु स्वर, दीर्घ स्वर और हो जाता है हमारे लिए प्लुत स्वर। लघु स्वर हो गया, ठीक है, इसी प्रकार आपका दीर्घ स्वर हो जाता है और इसी प्रकार हमारे लिए हो जाता है एक प्लुत स्वर, ठीक है। लघु स्वर जिसके अंतर्गत हमारे लिए छोटा अ, छोटा ई, छोटा उ आता है, ठीक है, साथ में ऋषि का री आता है। दीर्घ स्वर में आम का आ, इख का ई, ऊन का उ आता है। और प्लुत स्वर में हमारे लिए आपके उच्चारण के आधार पर जो है वो तीन गुना समय लेता है। अब दुखने वाली बात है कि लघु स्वर को ही हम एक मात्रिक कहते हैं, ठीक है। दूसरी बात, दीर्घ स्वर को हम द्वय मात्रिक कहते हैं, ठीक है, और प्लुत स्वर को जो है वो त्रय मात्रिक स्वर कहा जाता है। दूसरी बात कि जब हम इसका उच्चारण कर रहे होते हैं तो इसकी संख्या गिनने के लिए हम यहाँ पर आपके एक दो तीन का इस्तेमाल करते हैं। कुछ रूप से अगर देखा जाए तो आपका इन तीनों के साथ साथ अगर हम एड़ी का ए, ऐनक का ए, ओखली का ओ और औरत के औ को लेते हैं तो ये हमारे लिए दीर्घ स्वरों की संख्या होती है। तो मानक वर्ण के अनुसार चार प्रकार का आपका लघु स्वर हो जाता है, और एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात प्रकार के आपके दीर्घ स्वर हो जाते हैं। इसलिए मानक वर्ण के अनुसार ग्यारह प्रकार के स्वर हमारी हिंदी भाषा में माने जाते हैं। इसी मात्रा के आधार पर जो आपका लघु स्वर है, यही लघु स्वर मात्रा के आधार से यदि हम उसे रचना के आधार पर कहें तो इस स्वर को ही हम लघु स्वर को क्या कह सकते हैं, लघु स्वर को मूल स्वर की श्रेणी में कह सकते हैं। तो जितने भी लघु स्वर हैं वो हमारे लिए रचना के आधार पर मूल स्वर हो जाते हैं। जो दीर्घ स्वर हैं वह रचना के आधार पर हमारे लिए संयुक्त स्वर जो है वो बन जाते हैं। ठीक है, अब आती है बात आपके उच्चारण स्थान के आधार पर। उच्चारण स्थान के आधार पर हमारे लिए अग्र, मध्य और पश्च हो जाता है। अग्र का मतलब होता है जिस वर्ण का उच्चारण में जिह्वा का अग्र का हिस्सा हरकत करता है तो अग्र स्वर है, मध्य का हिस्सा हरकत करता है तो मध्य स्वर है, और अगर बैक हिस्सा मतलब कि कंठ से जहां जिह्वा की शुरुआत होती है वो करता है तो उसे हम पश्च स्वर की श्रेणी में लाते हैं। कहने का मतलब कि फ्रंट वॉवेल्स, बैक वॉवेल्स और हाई वॉवेल्स, यानी कि जब आप इसका उच्चारण किसी मिरर के सामने करेंगे तभी आपके उच्चारण जो है वो प्राप्त होंगे। ठीक है, तो अब यहाँ पर यदि वो अग्र कहता है तो आपका दोनों ई हो गया। ठीक है, इसी प्रकार ऋषि का री, एड़ी का ए, ऐनक का ए, ये जो है हमारे आपके अग्र स्वर की श्रेणी में आते हैं। दूसरी बात, अनार का अ, ये आपका मध्य स्वर आता है, और आम का आ, दोनों उ, उखली का ओ, औरत का अ और ऑफिस का अ, ये भी हमारे लिए आपके पश्च स्वर की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अब होता है मुखाकृति। मुखाकृति का मतलब होता है मुख के खुलने के आधार पर। जब किसी स्वर का उच्चारण किया जाता है तो मुखाकृति के आधार पर हमारे लिए जो स्वर हो जाते हैं, इस मुखाकृति के आधार पर हमारे लिए हो जाता है आपका एक संवृत स्वर, जहां मुंह बहुत कम खुलता है। एक हो जाता है हमारे लिए अर्ध संवृत स्वर, जहां मुंह थोड़ा सा ज्यादा खुलता है। एक होता है विवृत स्वर, जहां मुंह सबसे ज्यादा खुलता है, ना बहुत कम ना बहुत ज्यादा, तो वहां पर हमारे लिए अर्ध विवृत स्वर पाया जाता है। जब हमारे द्वारा बोला जाता है उच्चारण करते समय जब दोनों ई का प्रयोग होता है, यानी कि दोनों ई का प्रयोग होता है, हमारे लिए आपका दोनों ई का प्रयोग होता है, ऋषि के री का प्रयोग होता है। इवन हमारे द्वारा जब यहाँ पर दोनों ऊ का प्रयोग होता है तो ई ई ओ ऊ और री का प्रयोग करते हैं तो समृद्ध स्वर की श्रेणी में आता है। इसके अलावा एड़ी का ए और ओखली का ओ कहते हैं तो मुंह थोड़ा सा ज़्यादा जो है वो खुलता है। जब हम आम का आ कहते हैं तो मुंह सबसे ज़्यादा खुलता है, और जब हम अ कहते हैं, इसी प्रकार आपका ओखली का ओ कहते हैं, आपके औरत का ओ कहते हैं, ऐनक का ए कहते हैं और ऑफिस का अ कहते हैं। यानी कि अनार का आ, साथ ही ऐनक का ए, औरत का और, और ऑफिस का अ कहते हैं, तो मुखाकृति के आधार पर स्वर जो है वो बनते हैं। इसके बाद की कैटेगरी में अगर देखा जाए कि इसके बाद की कैटेगरी में अगर हम कहते हैं ओष्ठाकृति, ओष्ठाकृति का मतलब है कि होठ के आधार पर, इसे हम अगर देखा जाए तो इसी पे हमारे दो प्रकार के हैं। एक है हमारे लिए।
वर्तुलाकार और एक होता है हमारे लिए आपका अवर्तुलाकार, ठीक है ना। अब आप कहेंगे क्या, वर्तुल का मतलब होता है गोल आकार। जब होठ पूरी तरह से गोल हो जाता है तो जब आपके द्वारा दोनों ऊ के प्रयोग किए जाते हैं, है ना, साथ ही ओखली का ओ और औरत का औ कहा जाता है, तो होठ गोल हो जाते हैं, इसलिए वर्तुलाकार या वृत्तमुखी स्वर के नाम से इसे पुकारा जाएगा। और यदि होठ गोल नहीं होते, जब अ आ इ ई ए ए री कहते हैं तो होठ गोल नहीं होते, तो इसे कहा जाता है अवर्तुलाकार या कहा जाता है अवृत्तमुखी स्वर, ठीक है। और इस तरह आधार पर पांच प्रकार के आधार तो मुख्य माने गए हैं, ठीक है, जहां पर आपके स्वरों को बांटा गया है। इसके अतिरिक्त मैंने आपको बताया सजातीय, समान स्थान और प्रयत्न से उच्चारित होने वाले स्वरों को सजातीय कहेंगे। ऐसे सिचुएशन में जो आपके अनार का अ, आम का आ, इमली का ई, ईख का ई, उल्लू का उ, उन का उ, उखली का ओ, औरत का औ, ये जो है हमारे लिए सजातीय स्वर की श्रेणी में आते हैं। लेकिन जब हम ए ए ओ औ कहते हैं, ये हमारे लिए आपके विजातीय स्वर की श्रेणी में आ जाते हैं। इसके अतिरिक्त जब देखा जाए कि हमारे लिए आपके नासिक के या हवा के निकलने के आधार पर, तो जब किसी स्वर का उच्चारण किया जाता है तो हवा केवल मुख से निकलती है तो निर्नुनासिक स्वर है, और अगर हवा मुख के अलावा नासिका से प्रवाहित होती है तब उसे अनुनासिक कहेंगे। यदि आप ई की मात्रा में अम लगा दे, जैसे कि प्रतिबिंब कहते हैं, यदि ऊ की मात्रा में अनुस्वर लगा दे, जैसे कि आप मुंह कहते हैं, तो ऐसी सिचुएशन में ये अनुनासिक स्वर हो जाएंगे। लेकिन केवल अगर आप कहते हैं एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि उष्मा, तब ये हमारे लिए निर्नुनासिक स्वर बनते हैं। और इस तरह पांच आधार के अलावा दो आधार पर स्वरों को बांटा गया है। चलिए अब प्रश्नों की श्रेणी में जाते हैं कि प्रश्न किस प्रकार से आपको यहाँ पर पूछेगा। तो कहने का मतलब कि जितनी भी चीजें मैंने आपको बतलाई है स्वर की कैटेगरी में, अब देखने वाली बात है कि इससे प्रश्न कैसे बनते हैं, ठीक है। तो प्रश्न ने सबसे पहले क्या पूछा, मुख से निःसृत होने वाले उस स्वर का जो कर्णगत हो सके उसे कहा जाता है। क्या उसे ध्वनि कहते हैं, क्या उसे अक्षर कहते हैं, क्या उसे वर्ण कहते हैं, क्या उसे शब्द कहते हैं? अभी मैंने आपको बताया कि वक्ता के मुख से श्रोता के कान तक जो सुनाई देने वाले तत्व हैं उसे ध्वनि कहा जाता है। जब उसे आड़े तिरछे खड़े और वक्र आकार देकर किसी लिपि के माध्यम से सांकेतिक चिन्ह प्रदान कर दिए जाते हैं तब उसे वर्ण कहा जाता है। स्वरों को और हलंत वाले वर्ण को हम वर्ण कहेंगे, लेकिन अगर स्वर के साथ में अगर उनका मिश्रण हो जाता है, जो अपने वास्तविक से मात्रिक रूप में आ जाते हैं, तब उन्हें अक्षर कहा जाता है। और जब वर्ण अक्षर संयुक्त हो जाते हैं और एक सार्थक तत्व वाले अर्थ वाले प्रभाव उत्पन्न होते हैं तो उन्हें शब्द कहा जाता है। तो इस आधार पर क्वेश्चन नंबर वन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू, कौन सा वर्ण हिंदी वर्णमाला में नहीं है? ऑप्शन ए है री, ऑप्शन बी है क्ष, ऑप्शन सी है री और ऑप्शन डी है अंगा। तो संस्कृत की वर्णमाला में लृट लकार यानी कि फ्यूचर टेंस को लिखा जाता है, हिंदी की वर्णमाला में इसका एग्जाम्पल प्रयोग इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया जाता, इसलिए री जो है हिंदी की वर्णमाला में नहीं लिया गया है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर अगला, निम्न में से कौन सा व्यंजन पार्श्विक है? अब आप आते हैं आपके व्यंजनों की श्रेणी में। ठीक है, तो जितनी चीजें मैंने बताई वो आपके स्वर के आधार पर बताए। ठीक है, स्वर के बाद में आता है आपका स्वर और व्यंजन के मध्य की कड़ी। ठीक है, अयोगवाह को क्या कहा जाता है? स्वर और व्यंजन के मध्य की कड़ी कहा जाता है। स्वर और व्यंजन के मध्य की कड़ी कहा जाता है अयोगवाह को। ठीक है, तो स्वर के श्रेणी में होकर व्यंजन की तरह उच्चारण होने वाला और व्यंजन की तरह उच्चारण होकर मात्रा में स्वर की तरह बदलने वाले को अयोगवाह कहते हैं। यानी कि स्वर के योग से बना व्यंजन के अर्थ को ग्रहण करने वाले को अयोगवाह कहा जाता है। इस अयोगवाह में दो वर्ण होते हैं, एक है हमारा अंगूर का अम और एक है हमारा अह। इस अह को हम विसर्ग कहते हैं, ठीक है, और इस अंगूर के अम को हम अनुस्वर के नाम से पुकारते हैं। अनुस्वर यानी कि स्वर के पीछे चलने वाला, इसे अनुस्वर कहा जाता है। इस अनुस्वर के दो रूप प्रयोग होते हैं। अगर वह स्वतंत्र रूप में अगर अंगूर कहता है तब हमारे लिए अम की मात्रा है, इसका वास्तविक रूप है किसी भी शिरोरेखा के ऊपर। ठीक है, दूसरी बात ध्यान रखिएगा कि शिरोरेखा के ऊपर इसका प्रयोग है, तो जितनी भी शिरोरेखा के ऊपर की मात्रा, जैसे छोटी ई, बड़ी ई, एड़ी का ए, आपकी ओखली का ओ, उसी प्रकार औरत का औ, तब यहाँ पर हमारे लिए अनुस्वर के प्रयोग होंगे। हिंदी के शब्द में जैसे कि नहीं, क्यों, मैं, है ना, ऐसे शब्दों में भी हमारे लिए अनुस्वर के प्रयोग किए जाएंगे। अनुस्वर जो है वो आपकी पंचम वर्ण यानी कि किसी भी वर्ग का, स्पर्श वर्ग के पंचम वर्ण को भी अनुस्वर में बदलने की परंपरा है, इसलिए पंचम वर्ण का उच्चारण अनुस्वर के तौर पर किया जाता है। अगली बात कि इस अनुस्वर का जब उच्चारण किया जाता है तो नासिका से मुख ध्वनि उच्चारित होती है, मुंह हल्का सा बंद हो जाता है। इसी का दूसरा पक्ष है जिसे चंद्र बिंदु कहा जाता है। इस चंद्र बिंदु के प्रयोग में नासिका से ध्वनि का उच्चारण तो है परंतु मुंह थोड़ा सा खुल जाता है और इसका प्रयोग शिरोरेखा के नीचे की मात्राओं में किया जाता है। जैसे कि चांद अगर कहता है, मुंह कहता है, पूंछ कहता है, है ना, कुआं कहता है, धुआं कहता है, तब इसका इस्तेमाल जो है वो किया जाता है। किसी भी वर्ण के बगल में लगी हुई दो बिंदी को विसर्ग कहा जाता है। विराम चिन्ह के अनुसार इसे हम अपूर्ण विराम भी कहते हैं। संस्कृत के शब्दों में जैसे कि हमारे लिए प्रायः कहता है, प्रातः कहता है, ऐसे शब्दों में इसका इस्तेमाल विशेष तौर पर देखने को मिलता है। हालांकि हिंदी की भाषा में जब हम कुछ प्रज्ञा करते हैं, जैसे कि दुहुक, निहरोग ना कहकर, जेवह नार ना कहकर हम विसर्ग को लुप्त कर देते हैं, परंतु कुछ शब्द जैसे कि अतः, फलतः, परिणामतः, संभवतः, वस्तुतः, प्रातः कहता है, है ना, अंतः कहता है, ऐसी सिचुएशन में विसर्ग का इस्तेमाल होता है। और इसकी शर्त होती है जिस तरह के स्वर की मात्रा लगी होगी वैसे इसका उच्चारण किया जाएगा। और इसके उच्चारण में अ के साथ में तो अह, आ के साथ में है तो आहा, इसलिए देवः, रामः, कृष्ण कहते हैं, राधिका, सीता कहते हैं। अब ये स्वर और व्यंजन के मध्य की कड़ी होती है हमारी अयोगवाह। तो आखिर ये व्यंजन क्या होते हैं? व्यंजन को हम हलंत कहते हैं, व्यंजन को हलंत कहा जाता है और स्वरों को अच कहा जाता है। ये सारी चीज़ें जो है ना मैंने अपने Lecture वीडियो में बहुत डेप्थ में बतलाई है बेटा। अगर आपको इस वर्णमाला से संबंधित, वर्तनी से संबंधित चीज़ों को जानना है तो Competition Community के साइट पर जाकर एक लिंक होगा, उसमें जाकर आप इसके बहुत सारे, आपके बहुत जो चीज़ें मैंने आपको वर्णमाला के अंतर्गत बताई है, आप वहाँ से इसको प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ हमारा उद्देश्य है कि हम कितने अच्छे तरीके से उसको समझ कर एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे, ताकि हमारे जो डाउट्स होते हैं दिमाग में वो ना हो। तो यहाँ पर हमारा उद्देश्य है एमसीक्यू के माध्यम से टॉपिक को कवर करना, लेकिन बहुत गहराई से अगर इसको जानकारी को प्राप्त करना है तो मेरे Lecture वीडियो आपको Competition Community के साइट पर मिलेंगे, वहाँ से जाकर आप उसको प्राप्त कर सकते हैं और जो भी डाउट होगा आप वहाँ से क्लियर कर सकते हैं। तो व्यंजनों को ही हलंत कहा जाता है कि वे वर्ण जो स्वर की सहायता से पूरे होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? व्यंजन वर्ण कहते हैं। वे वर्ण जिसके उच्चारण में हवा में एक घर्षण हो, रुकावट हो, मुख विवर से बाहर आते समय उसमें एक विशेष प्रकार का प्रभाव देखने को मिले, तो ऐसे पक्ष को व्यंजन वर्ण कहा जाता है। हिंदी भाषा के अंतर्गत जब हम व्यंजन का इस्तेमाल करते हैं तो संस्कृत में अगर हम देखें तो संस्कृत में जो शब्द है उसके उच्चारण में हम अ को ऐड नहीं करते, जैसे राजन, महान, कथन ऐसा कहेंगे। लेकिन संस्कृत से जब हम हिंदी में लेकर आते हैं तो ना चाहते हुए भी आंशिक तौर पर अ उसमें जुड़ा हुआ होता है। तो व्यंजन का वास्तविक रूप हलंत के साथ होता है और इस व्यंजन का मात्रिक रूप किसके साथ होता है? आपके स्वर के साथ में होता है। ठीक है, तो व्यंजन का वास्तविक रूप हलंत के साथ होता है और व्यंजन का मात्रिक रूप जो है वो स्वर के साथ होता है। हम चाह कर भी व्यंजन का पूर्ण उच्चारण नहीं कर सकते, इसलिए व्यंजन को अर्धाक्षर कहा जाता है। ध्यान से समझेंगे, व्यंजनों को अर्धाक्षर कहा जाता है। जब व्यंजन का उच्चारण किया जाता है तो मुख के अंदर की इंद्रियों में एक विशेष प्रकार का प्रभाव देखने को मिलता है। इसलिए कहने वाली बात है कि आपकी जो व्यंजन वर्णमाला है इसके दो आधार पर बांटे गए हैं।
एक होता है हमारे लिए बाह्य प्रयत्न का आधार और एक होता है हमारे लिए अंतः प्रयत्न का आधार। ठीक है, दूसरी बात कि व्यंजन वर्णमाला का जब उच्चारण करते हैं तो विज्ञान के अनुसार अगर हम शारीरिक अंगों की बनावट की बात करें तो शारीरिक अंगों की बनावट अलग है। जैसे सबसे पहले आपके शारीरिक अंगों में कंठ आता है, कंठ के बाद में हमारे लिए मूर्धा आता है, मूर्धा के बाद तालु, तालु के बाहर दांत और दांत के बाहर होठ आते हैं। ठीक है, लेकिन जब इस व्यंजन का आप उच्चारण करते हैं तो व्यंजन का उच्चारण करते समय सबसे पहले कंठ, फिर तालु, फिर मूर्धा, फिर दांत, फिर हमारे लिए आपके ओष्ठ आते हैं। अब आप कहेंगे कैसे, तो देखने वाली बात है कि कंठ को छूकर निकल रहा है इसलिए कंठव्य कहलाया, नाक के नीचे का हिस्सा मूर्धन्य कहलाता है, मूछ के नीचे का हिस्सा तालव्य कहलाता है, दांत को हम दंतव्य कहेंगे और दंत मूल को वर्त्स्य कहेंगे और होठों से अगर वर्ण अक्षरों का उच्चारण हो तो ओष्ठ्य कहलाता है। इस तरह अगर हम व्यंजनों की बात करें तो अंतःस्थ व्यंजनों में हमारे लिए आपके चार प्रकार के प्रभाव देखने को मिलते हैं। ठीक है, अंतः प्रयत्न के आधार पर, अंतः प्रयत्न के आधार पर हमारे लिए एक सबसे पहला होता है स्पर्श वर्ण। इस स्पर्श व्यंजन को हम एक और नाम से पुकारते हैं जिसे स्फोट ध्वनि कहा जाता है। ठीक है, इसे हम म्यूट कॉन्सोनेंट या पॉजिटिव प्लॉजिव कॉन्सोनेंट या स्टॉप कॉन्सोनेंट कहते हैं। तो जब किसी वर्ग का उच्चारण किया जाता है तो इसका एक सूत्र है जिसका नाम है कताम दंत्योष्ठ। ठीक है, कताम दंत्योष्ठ। जब हमारे द्वारा किसी वर्ण का उच्चारण किया जाता है तो हवा जब फेफड़ों से निकलकर मुख के अंदर की इंद्रियों से बाहर निकल रही होती है तो मुख के अंदर की इंद्रियों को छू कर निकलती है, इसलिए उसे हम क्या कहते हैं, स्पर्श वर्ण कहते हैं। इसमें कंठव्य, तालव्य, मूर्धन्य, दंतव्य और ओष्ठ आता है। प्रत्येक वर्ग में पांच वर्ग रखा गया है जिसमें क ख ग घ अंगा कह रहा है तो आपके कंठव्य है, च छ ज झ इया से तालव्य है, त थ ट ठ द ध न से दंतव्य आपका मूर्धन्य है और प फ द थ द ध न से आपका दंतव्य और प फ ब भ म से ओष्ठ है। यानी कि आपके पांच वर्ग हैं और पांच वर्ग में पांच वर्ण से पच्चीस प्रकार का स्पर्श वर्ण माना जाता है। इसी स्पर्श वर्णों में से डमरू का ड और ढक्कन का ढ जब ये नए वर्ण में बदल जाते हैं तो डमरू के ड और ढक्कन के ढ को, डमरू के ड और ढक्कन के ढ को ही एक वर्ण के नाम से पुकारा जाता है जिसे कहा जाता है हमारे लिए आपका कौन सा वर्ण, जिसे कहा जाता है आपका द्विगुण व्यंजन। ठीक है, तो डमरू का ड और ढक्कन का ढ, जब आपके द्वारा डमरू का ड और ढक्कन के ढ का इस्तेमाल किया जाता है तो यही डमरू का ड बदल जाता है अड़ा में और यही ढक्कन का ढ बदल जाता है आपके अढ़ा में। जब ये दो रूप से प्रयोग होते हैं तब इसे हम द्विगुण व्यंजन कहते हैं।
इसे द्विस्पृष्ट व्यंजन कहते हैं और इसे ही उत्क्षिप्त वर्ण कहा जाता है। ठीक है, देखने वाली बात है कि ये उत्क्षिप्त वर्ण क्यों है कि जब इसका उच्चारण किया जाता है तो जिह्वा मूर्धा को तालु कर को टच करती है और मूर्धा को छूकर झटके से नीचे आती है, तब इसे हम कहते हैं आपका फ्लैप कॉन्सोनेंट या हम इसे टैप कॉन्सोनेंट यानी कि उत्क्षिप्त वर्ण के नाम से पुकारते हैं। इसको हम नवनिर्मित वर्ण भी कहते हैं, ठीक है, या इसे हम नव विकसित वर्ण भी कहते हैं। और इस तरह देखा जाए तो इसे हिंदी के नवनिर्मित या नव विकसित वर्ण कहते हैं। और जो आपके 25 स्पर्श वर्ण थे उसके साथ में हमारी कैटेगरी यहाँ पर आपकी दो द्विगुण व्यंजन से 27 प्रकार के व्यंजनों में हो जाती है। अगला आता है हमारे लिए आपका सेमी कॉन्सोनेंट, जिसे हम सेमी वॉवल्स कहते हैं, कि दो स्वरों के योग से निर्मित यण स्वर संधि की प्रक्रिया से बनने वाले वर्ण अक्षरों को क्या कहा जाता है? अंतःस्थ व्यंजन कहा जाता है। इसे यण का गण कहते हैं। एक बार परीक्षा में पूछा जा चुका है यण का गण किसे कहते हैं, तो ध्यान से समझेंगे यण का गण, ठीक है। ये हमारे लिए स्वर व व्यंजन के मध्य स्थित माना जाता है। स्वर और व्यंजन के मध्य स्थित वर्ण को क्या कहा जाता है? अंतःस्थ व्यंजन कहा जाता है। इसमें ई और अ से बना हमारे लिए ईया, री और अ से बना हमारे लिए र, ठीक है। संस्कृत के अनुसार री और अ से बना हमारे लिए ल और उ धन अ से मिलकर बना हमारे लिए व, ठीक है। इसमें से ही आपको एक प्रश्न मैंने अभी पूछा कि निम्न में से हमारे लिए पार्श्विक वर्ण कौन सा है। आपको मैंने अभी एक प्रश्न पूछा कि निम्न में से पार्श्विक व्यंजन कौन सा है। क्या शक्कर का श है, क्या लट्टू का ला है, कि झंडे का झ है, कि यज्ञ का य है। अब देखिए आपका शक्कर का श उष्म वर्ण है, झंडे का झ तालव्य वर्ण है और यज्ञ का यह हमारे लिए अंतःस्थ व्यंजन है। लेकिन पार्श्विक वर्ण कौन है? तो लट्टू का ला है। क्यों है लट्टू का ला पार्श्विक? अब इसको ध्यान रखेंगे कि लट्टू का ला हमारे लिए पार्श्विक वर्ण क्यों है। तो ध्यान समझने वाली बात है कि जब हम लट्टू का ल का उच्चारण करते हैं तो दंत मूल, आपका जो जिह्वा मूल है थोड़ी सी मुड़ जाती है, दंत तालु यानी कि मसूड़े को छूती है, और जब वो जिह्वा मसूड़े को छू रही होती है तो उसके बगल से हवा जो है, जब जिह्वा मसूड़े को छू रही होती है दंत मूल को, तो जिह्वा मुड़ जाती है और पार्श्व यानी कि हवा बगल से निकल जाती है। इसलिए लट्टू के ला को हम एक ऐसे व्यंजन के नाम से जानते हैं जिसे पार्श्विक वर्ण कहा जाता है। न केवल इसे पार्श्विक कहा जाता है बल्कि इसे वर्ष्य वर्ण के नाम से पुकारते हैं, यानी कि किसको छूता है? दंत मूल को छूता है, यानी कि दंत मूल क्या हुआ हमारा? मसूढ़ा हुआ।
ठीक है, इसलिए अंतःस्थ व्यंजनों में से लट्टू का ल हमारे लिए पार्श्विक वर्ण की श्रेणी में आते हैं। अगला है उष्म या संघर्षी, जिसे हम सिबिलेंट्स कहते हैं। ठीक है, इसे हम शल वर्ण भी कहते हैं। इस व्यंजन को हम शल व्यंजन या शल वर्ण भी कहते हैं। ठीक है, जब किसी वर्ण का उच्चारण किया जाए और हवा मुख से निकलकर फेफड़ों को छू कर निकल रही है तो वो हमारे लिए आपके स्पर्श वर्ण होती है। स्वर और व्यंजन के मध्य स्थित स्वर और के मिल से अगर वो हमारे लिए एक व्यंजन का निर्माण करता है तो यण का गण अंतःस्थ व्यंजन होता है। लेकिन अगर मुख से उष्म हवा प्रवाहित होती है और इसके व्यंजन का उच्चारण करने में मुख विवर बहुत सकरा हो जाता है और मुख विवर के सकरे हो जाने से उष्म हवा यानी कि संघर्ष और घर्षण ज्यादा होने की वजह से जिन वर्ण के उच्चारण में हमें एक जो शीत्कार की आवाज या ध्वनि सुनाई देती है तो उसे शल वर्ण कहते हैं और उष्म हवा के प्रभाव से इसे उष्म व्यंजन कहता है। शक्कर का श, इसी प्रकार षटकोण का श, सरोते का स और हल के ह को हम सूक्ष्म या संघर्षी व्यंजन के नाम से पुकारते हैं। इसमें से शक्कर का श हमारे लिए आपका तालव्य श है, षटकोण का श मूर्धन्य श है और सरोते के स को हम कहते हैं आपका दंतव्य स। हल के ह को काकल वर्ण के नाम से पुकारा जाता है। जहां दो व्यंजन मिल जाते हैं तो दो व्यंजनों के योग से जो वर्ण बनता है उसे हम संयुक्त व्यंजन यानी कि हम इसे कंबाइंड या ज्वाइंट कॉन्सोनेंट कहते हैं। क्षत्रिय का क्ष जो क और षटकोण के श से बना है, त्रिशूल का त्र जो त और र से बना है, ज्ञानी का ज्ञ जो ज और इया से बना है और श्रीमान जी का श्र जो शक्कर के श और रस्सी के र से बना है। इन सबसे हटकर जिस तरह स्वरों में हम एक और स्वर को देखते हैं जिसे हम आगत स्वर कहते हैं, जो आपके अंग्रेजी के शब्दों के लिए अर्धचंद्र होता है, जैसे कि आप कहते हैं कॉफी। वैसे ही जब विदेशज शब्दों का प्रभाव पड़ा तो फॉरेन अल्फाबेट के अंतर्गत हमारे लिए अकेंद्रीय स्वर जो आपके आगत स्वर कहलाते हैं, वैसे ही अकेंद्रीय व्यंजन ग्राम होते हैं जो आपके आगत व्यंजन होते हैं, जिसमें आपके क, ख, ग, ज और फ आते हैं। इसके उच्चारण करते समय देखने वाली बात होती है कि इसके उच्चारण में गले में एक भारीपन सा महसूस होता है। तो अंतः प्रयत्न के आधार पर आपके इस प्रकार के प्रश्न जो हैं वो आपको पूछे जाते हैं। अब आता है प्रश्न जिसमें आपको मैंने तीन क्वेश्चन सॉल्व करवा दिए। अब आते हैं अंतः प्रयत्न के आधार पर जितनी चीजों को जान लिया, अब इसी में हम आगे प्रश्न को चर्चा करते हैं। किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालु है? ऑप्शन ए कहता है ह, ऑप्शन बी कहता है छ, ऑप्शन सी कहता है ओ और ऑप्शन ए डी कहता है ए। तो कंठ तालु कह रहा है। अब किस वर्ग का उच्चारण स्थान कंठ तालु है कहता है, तो समझने वाली बात है कि जब इस व्यंजन का उच्चारण किया जाता है तो ध्यान से समझने वाला एक पक्ष आता है कि जब हम व्यंजन में स्पर्श वर्ण के अंतर्गत कंठव्य, तालव्य, मूर्धन्य, दंतव्य और ओष्ठ्य को लेकर चलते हैं तो संयुक्त व्यंजनों को भी उष्म और अंतःस्थ व्यंजनों के साथ साथ अगर देखा जाए तो स्वरों को इनके साथ हम आपके स्पर्श वर्ण की श्रेणी में रखते हैं। और इस तरह देखा जाए तो कुछ इसके सूत्र बन जाते हैं जहां पर हमारे लिए आपके प्रयोग होते हैं। तो जहां जितने भी प्रयोग हो रहे हैं ये सभी देखिए, तो ओष्ठय का प्रभाव अगर देखा जाए तो इन सभी को एक वर्ग में जो है वो विशेष तौर पर बांटा गया है, ठीक है। तो जब हमारे द्वारा मूर्धा की बात की जाती है तो मूर्धा में आता है हमारे लिए आपका श्रीटर। अब श्रीटर कहते हैं, श्री ट र मतलब कि यहाँ पर आता है आपका ट वर्ग, ठीक है, ट वर्ग आता है, ऋषि का आता है, षटकोण का श आता है। जब तालु की बात करते हैं, इस तालु को हम चीयश कहते हैं, तालु को चीयश कहा जाता है, जहाँ च वर्ग आता है, यज्ञ का या शक्कर का श और दोनों ई आते हैं। दूसरी बात, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, आपके एग्जाम्पल के तौर पर इस्तेमाल होता है हमारे लिए आपका ओष्ठ है। ओष्ठ की बात करते हैं तो पूप कहेंगे, जहां पर प वर्ग और दोनों उ जो है वो पूप की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। इसके साथ साथ हम कंठव्य की बात करें तो इसे काह के नाम से पुकारेंगे। काह में आपके क वर्ग आते हैं और साथ ही अंगूर का आपका क, काह में क वर्ग आते हैं, अ आ यानी कि स्वर आते हैं और विसर्ग है जो इसके अंतर्गत आता है। तो हमारे लिए एक दो तीन चार, ठीक है। अब दंतव्य की बात करें तो दंतव्य को तसल कहा जाएगा, ठीक है, जहां पर त वर्ग, सरोते का स और लट्टू का ल है जो इसकी श्रेणी में आता है। और इस आधार पर हम बांटते हैं। अब आप देखेंगे तो प्रश्न ने क्या पूछा था, प्रश्न ने पूछा था कंठ तालु। तो प्रश्न ने क्या पूछा था, कंठ तालु। अब देखने वाली बात है कि कंठ तालु, कंठ तालु में आता है आपका एड़ी का ए और एनक का ए। इसी प्रकार कंठ ओष्ठ में आता है ओखली का ओ, औरत का और ऑफिस का औ, ठीक है। दंत ओष्ठ में आता है वचन का व, यानी कि आपका व जो आपके जो प्रयोग होते हैं। उसी रूप में अगर दंत मूल की बात करें तो रस्सी कला, लट्टू कला, और दंत मूल को ही हम मसूड़ा कहते हैं, यानी कि इसे वर्ष व्यंजन भी कहा जाता है, ठीक है। नासिका से उच्चारण होता है आपके पंचम वर्ण का और साथ में आपके अंगूर के अम का, ठीक है। अब इसी को देखते हैं यहाँ पर, तो स्वरों को, अंतःस्थ व्यंजनों को, उष्म वर्णों को हम अक्षर आपके जो प्रयोग हैं इनको कहाँ पर स्थान दिया गया है, यहाँ संयुक्त व्यंजनों को स्थान नहीं दिया। तो कंठव्य को हम किस नाम से पुकारते हैं, काह कहते हैं। इसके अंतर्गत दोनों स्वर अह, क और आपके आगत व्यंजन में क, ख, ग आते हैं। तालव्य जिसका सूत्र मैंने आपको बताया चीयश, ठीक है, जिसके अंतर्गत हमारे लिए दोनों ई यज्ञ का य और जहा आपके जायफा जायफल का ज आता है, ठीक है। इसी प्रकार मूर्धन्य जिसका सूत्र मैंने बताया आपको श्रीटर, ठीक है, मूर्धन्य का आपका सूत्र बताया मैंने आपको श्रीटर, ठीक है। साथ ही आपके दंतव्य को मैंने बताया आपका नाम जो है वो तसल, ठीक है। जब ओष्ठे की बात की गई तो इसे पूप कहा। अब देखिए कंठ ओष्ठ, ठीक है, कंठ ओष्ठ में अगर हम देखें तो ओ का निर्माण किससे हुआ है, अ और उ से। अ का उच्चारण स्थान कहाँ है, आपका कंठ है।
ठीक है। और उ का उच्चारण स्थान कहाँ है हमारे लिए? ओष्ठ है, इसलिए कंठोष्ठ बना हमारे लिए उ, उ, ठीक है। अब आपका आता है एग्जाम्पल के तौर पर प्रश्न में आपका पूछा है आपका ऐसा प्रयोग जो कंठ तालव्य है। कंठ तालव्य में अब अगर हम अ और ई को मिलाते हैं, ठीक है, तो अ का उच्चारण स्थान कहाँ है? कंठ है, और ई का उच्चारण स्थान कहाँ है हमारे लिए? तालु है, ठीक है। तो हमारे लिए ए ए है जो कंठ तालव्य की श्रेणी में आते हैं, और इस आधार पर जिह्वा मूलीय क हो गया, उपधमानीय प हो गया, ठीक है। द्वयोष्ठ जहां पर दोनों होठ मिलते हैं तो प फ ब भ म वह कहते हैं या व कहते हैं, ये द्वयोष्ठ कहलाता है। मूर्धा तालव्य यानी कि आपकी ट ठ ड ढ ण अड़ और अढ़, ये मूर्धा यानी कि मूर्धन्य वर्ण तो हैं परंतु तालव्य की ओर भी इसका जीभ जो है वो थोड़ा सा उठता है। इसके अलावा दंतोष्ठ, नीचे का होठ और नीचे के दांत जब टकराते हैं तो यदि हम व कहते हैं या फ कहते हैं तब हमारे लिए इसका होता है। जिह्वा मूलीय, जहाँ जिह्वा अंत से निकलती है तो वहाँ हमारे लिए हल्का है। कोमल मूलीय में हमारे लिए क ख ग घ ग ग और ख आते हैं। ये सारे आपकी तत्व जो यहाँ पर आप देख रहे हैं इन सब के बारे में बहुत डिटेल में आपको तभी महसूस होगा जब आप इसका उच्चारण खुद ब खुद करेंगे, ठीक है। और इस तरह बांटने पर हमारे प्रश्न ने क्या पूछा था? हमारे प्रश्न ने पूछा था कि निम्न में से किस वर्ण का उच्चारण स्थान कंठ तालु है, तो इसमें आता है हमारे लिए आपका ए, क्योंकि छाते का छ जो है वो तालव्य है, ह जो है वो काकल्य वर्ण है या और हमारे लिए कंठव्य है, और ओ का उच्चारण स्थान हमारे लिए आपका ओष्ठ होता है, ठीक है। और आपके बाद प्रश्न में अब आती है अघोष ध्वनि कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव का क्वेश्चन कहता है अघोष ध्वनि कहते हैं जिसमें वर्णों का संयोग ना हो, जिसमें स्वरों का संयोग हो, जिसमें स्वर तंत्र कंपन ना करती हो, जिसमें स्वर तंत्र कंपन करती हो। अब जो आपने अंतः प्रयत्न के आधार पर पढ़ा वैसे ही हमारे लिए आपके बाह्य प्रयत्न के आधार पर व्यंजन वर्ण होते हैं। बाह्य प्रयत्न के आधार पर अगर हम व्यंजन वर्णों की बात करते हैं तो बाह्य प्रयत्न के आधार पर हमारे लिए आपके प्राण वायु के आधार पर आपकी अल्प प्राण महाप्राण और आपकी आ जाती हैं आपकी स्वर तंत्रिका के आधार पर अघोष और सघोष ध्वनि, और इसी को पूरी तरह से बांटा है। तो जितने स्पर्श वर्ण हैं, अंतःस्थ और उष्म वर्ण हैं, इन्हीं को अल्प प्राण महाप्राण सघोष और अघोष में बांटा गया है। तो प्रत्येक वर्ग का अगर हम वर्ण का उच्चारण कर रहे हैं और वर्ण का उच्चारण करते समय जब हवा फेफड़ों से निकलती है और कम मात्रा में प्रवाहित होती है तो उसे अल्प प्राण कहेंगे। जहां हवा ज्यादा मात्रा में प्रवाहित होती है उसे महाप्राण वर्ण कहा जाता है। तो प्रत्येक वर्ग का पहला, तीसरा, पांचवा वर्ण को, अंतःस्थ व्यंजनों को, सारे स्वरों को, अनुस्वर को आपके और अंगूर के अम को हम अल्प प्राण की श्रेणी में रखते हैं। अब अनुस्वर कौन है हमारे लिए? आपके पंचम वर्ण को अनुस्वर के तौर पर प्रयोग होता है। महाप्राण प्रत्येक वर्ग का दूसरा और चौथा, उष्म वर्ण को और विसर्ग का जब उच्चारण होता है तो हवा ज्यादा मात्रा में निकलती है, इसे प्राणत्व का आधार भी कहते हैं, इसे श्वास वायु का आधार भी कहते हैं।
गले के अंदर की जब स्वर तंत्रिकाएं एक दूसरे के पास आती हैं, एक दूसरे को घर्षण करती हैं और ध्वनि कंपन के साथ प्रवाहित होती है, तो इसे नाद का आधार या गूंज का आधार या घोषत्व का आधार कहते हैं, जिसमें दो प्रकार के पाए जाते हैं, एक तो सघोष ध्वनि और एक पाती है अघोष ध्वनि। जहां स्वर तंत्रिकाएं एक दूसरे के पास आए, घर्षण और कंपन के साथ ध्वनि का उच्चारण हो तो सघोष ध्वनि कहलाती है। प्रत्येक वर्ग का तीसरा, चौथा, पांचवा अंतःस्थ व्यंजन हल्का ह जो उष्म वाला है और समस्त स्वरों के उच्चारण में कंपन के साथ ध्वनि होती है, इसे सघोष ध्वनि या घोषत्व के नाम से इसे पुकारा जाएगा या इसे घोष वर्ण कहा जाएगा। ठीक है, अब आती है अघोष ध्वनि। जहां वर्ण अक्षर एक दूसरे से दूर होती हैं, किसी प्रकार का भी घर्षण या कंपन ना हो तो ऐसे व्यंजनों को अघोष ध्वनि कहा जाता है। अघोष ध्वनि को जपित वर्ण भी कहा जाता है। जब किसी से आप बात कर रहे होते हैं और फुसफुसाहट की जो आवाज आती है उसे जपित वर्ण या हम उसे आपके अघोष वर्ण के नाम से पुकारते हैं। और यहाँ पर आपको दिया हुआ है प्रश्न, जहां प्रश्न ने क्या पूछा है कि अघोष ध्वनि किसे कहते हैं, जिसमें स्वर तंत्र कंपन नहीं करती है उसे अघोष ध्वनि कहा जाता है। ठीक है, अब है किस व्यंजन को अर्धस्वर कहा जाता है। तो किस व्यंजन को अर्धस्वर कहा जाता है, तो समझने वाली बात है कि आपके जो अंतःस्थ व्यंजन है, इस अंतःस्थ व्यंजन में यज्ञ का या और वचन का व, इन दोनों को हम एक अर्धस्वर के नाम से पुकारते हैं। ठीक है, तो आपके यज्ञ का या और वचन का व, ये हमारे लिए अर्धस्वर की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अगला देखा आपने प्रश्न पूछा कि किन व्यंजनों को अर्धस्वर कहते हैं? क्या शक्कर का श और वचन के व को कहते हैं, क्या इया और अणा को कहते हैं, क्या य और व को कहते हैं, या री और र को कहते हैं? ऋषि का री और रस्सी का रा, इसे आरेफ वर्ण कहते हैं, इसे प्रकंपित वर्ण भी कहा जाता है, इसे लुंठित वर्ण कहते हैं। ऋषि का री जब किसी व्यंजन के साथ जुड़ता है तो वर्ण अक्षर की खड़ी पाई के नीचे जुड़ता है, जिस तरह के वर्ण में जुड़ेगा वैसा उच्चारण होगा, जैसे कि कृपा, मृत्यु। अब इसे स्वर की श्रेणी में क्यों स्थान दिया गया है? क्योंकि अगर वो ऋतु लिखता है तो अपने स्वतंत्र रूप में है, व्यंजन के साथ ये मात्रिक रूप में हो जाता है। ठीक है, दूसरी बात, रस्सी का रा हलंत वाला है जिसे अर्धाक्षर में लिख पाना संभव नहीं है। ऐसी सिचुएशन में अगर ये दो कंप्लीट कॉन्सोनेंट के बीच में आता है तब यह एक अपना रूप आरएफ वर्ण के तौर पर बदल लेता है और इसे हम धर्म पढ़ेंगे। ठीक है, और यही अगर वर्ण अक्षर की खड़ी पाई के नीचे आ जाता है तब उसे री कहा जाता है। एक रस्सी के र का पदेन रूप देखने को मिलता है कि अगर रस्सी के र के पहले का अक्षर अधूरा है तो यह खड़ी पाई के लेफ्ट में आके जुड़ जाता है। अब अगर वो वर्ण अक्षर के लेफ्ट में जुड़ा तो आर एफ वर्ण पदेन रूप है र का, लेकिन वर्ण अक्षर के अगल नीचे साइलेंट आपके राइटर के राइट हैंड साइड है, तब उसे हलंत कहा जाएगा, ठीक है। और गोल घुंटी वाले वर्ण जैसे कि टमाटर का टा, डमरू का डा, जिसमें हाफ लीटर में लिख पाना संभव नहीं है, तो हलंत का पदेन रूप इस रूप में होगा। और ट्रक, ड्रम, राष्ट्र, ड्रिल कहते हैं, ड्रीम कहते हैं, ड्रैगन कहते हैं, तब इसका उच्चारण होगा। तो ये तो आपके आपके हो गए आरएफ वर्ण, प्रकंपित वर्ण हो गए। इया और अणा पंचमाक्षर होते हैं। य और वह हमारे लिए अर्धस्वर की श्रेणी में आता है। और शक्कर का श अगर हम कहते हैं ये ऊष्म वर्ण है, और वचन का वह कहते हैं तो अंतःस्थ व्यंजन की श्रेणी में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। जब किसी व्यंजन का संयोग उसी व्यंजन के साथ होता है तो उसे क्या कहते हैं? क्या उसे संयुक्त व्यंजन कहते हैं, क्या उसे स्पृष्ट व्यंजन कहते हैं, क्या उत्क्षिप्त व्यंजन कहते हैं, क्या संयोग द्वित्व व्यंजन कहते हैं? संयुक्त व्यंजन क्या होते हैं? जहां दो व्यंजन वर्ण एक दूसरे से मिलकर नया वर्ण बनाते हैं तो संयुक्त व्यंजन होते हैं। जैसे कि संयुक्त स्वर है, एड़ी का ए, ऐनक का ए, ओखली का ओ, औरत का ओ, ये संयुक्त व्यंजन है, वह स्वर हैं, वैसे ही होते हैं संयुक्त व्यंजन। जब हम क्ष, त्र, ज्ञ और श्रीमान जी का श्र कहते हैं, जैसे कि क्ष, त्र, ज्ञ, श्रीमान जी का श्र कहते हैं, तो ये संयुक्त व्यंजन की श्रेणी में आते हैं। जब जिह्वा मूर्धा को छूकर झटके से नीचे आती है तो उसे उत्क्षिप्त वर्ण कहते हैं, ताड़न जात कहते हैं। तो झगड़े का अड़ा और आपके बढ़ई का अढ़ा, ये उत्क्षिप्त व्यंजन होते हैं। स्पृष्ट व्यंजन यानी कि दो बातों को स्पृष्ट कर रहा है तो अड़ा और अढ़ा को ही द्विस्पृष्ट व्यंजन भी कहा जाएगा। लेकिन जब दो व्यंजन एक साथ संयोग करते, जब किसी व्यंजन का संयोग उसी व्यंजन से होता है, तो जहां व्यंजन वर्ण की पुनरावृत्ति हो जाती है एक अर्धाक्षर और एक पूर्ण अक्षर के तौर पर, तो अगर वो हिम्मत कहता है, ठीक है, अगर वो पट्टी कहता है, तो इसे हम द्वित्व प्रयोग या द्वित्व व्यंजन के नाम से पुकारते हैं। तो जब किसी व्यंजन का संयोग उसी व्यंजन के साथ में होता है तो उसे संयोग द्वित्व व्यंजन कहा जाता है। अगला क्वेश्चन कहता है पंचमाक्षरों का उच्चारण स्थान होता है, क्या नासिका से, क्या ओष्ठ से, क्या तालु से या दांत से? तो नासिका से इसका उच्चारण होता है। तो प्रत्येक वर्ग का पंचम वर्ण, प्रत्येक वर्ग का पंचम वर्ण यानी कि आपका अंगा, इया, अणा, न और म। तो प्रत्येक वर्ग के पंचम वर्ण को हम अनुस्वर कहते हैं या अनुनासिक वर्ण कहते हैं, और इनका उच्चारण जो है वो नासिका से होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, स्वर और व्यंजन ध्वनि में अंतर है। ऑप्शन ए, मात्राएं अलग अलग होती हैं। ऑप्शन बी, स्वर प्रमुख वर्ण है, व्यंजन नहीं है। ऑप्शन सी, स्वर स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं तथा व्यंजन वर्ण स्वर की सहायता से। और ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा आपके लिए ऑप्शन नंबर सी कि स्वर स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं और जो व्यंजन वर्ण होता है वह स्वर की सहायता से प्रयोग किए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं।
अम तथा अह को स्वर के साथ गिना जाता है क्योंकि ये अनुस्वर या अनुनासिक्य हैं या व्यंजन के बाद लगते हैं, ये मूल स्वर हैं या देवनागरी वर्णमाला में है। तो इनका अम और अंग अह को स्वर के साथ इसलिए गिना जाता है क्योंकि ये व्यंजन के बाद लगते हैं। अगर हम देखते हैं क में हम अम की मात्रा लगाते हैं तो ये मात्रिक रूप में हो गया। क के बाद में यदि हम अह कहते हैं तब हमारे लिए आपका वास्तविक रूप में से मात्रिक रूप में बदल गया, तो व्यंजन के बाद लगते हैं। विसर्ग किस वर्ग से संबंधित है? क्या दंत से, क्या कंठ से, क्या ओष्ठ से या तालु से? ठीक है ना। तो विसर्ग का उच्चारण किससे होता है? क्या दांतों से होता है उच्चारण, ओष्ठ से, तालु? तो विसर्ग का उच्चारण जो है कंठव्य। तो मैंने जो आपको काह कहा था, काह यानी कि आपका क वर्ग, स्वर आ और आ, आपका हल्का ह और विसर्ग जो होते हैं वो आपके कंठ से इसका उच्चारण किया जाता है। अगला, प्लुत स्वर कहते हैं क्या एकमात्रिक स्वर को, द्वैमात्रिक को, त्रैमात्रिक को या चतुर्मात्रिक को? जिसके उच्चारण में बहुत शॉर्ट पीरियड लगता है, आपका शॉर्ट वॉवेल्स यानी कि लघु स्वर ह्रस्व स्वर होता है, तो एक मात्रिक स्वर को हम लघु स्वर कहते हैं। जिसके उच्चारण में दुगना समय लगता है उसे हमारे द्वारा द्वैमात्रिक कहा जाता है और उसे हम दीर्घ स्वर कहते हैं। ठीक है, तो दीर्घ स्वर जो गुरु की मात्रा होती है, ठीक है, जिसके उच्चारण में लघु और दीर्घ से तीन गुना ज्यादा समय लगता है उसे प्लुत स्वर कहते हैं और वही त्रैमात्रिक स्वर कहलाता है। चतुर्मात्रिक किसी प्रकार का कोई स्वर नहीं होता है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हिंदी की मूर्धन्य ध्वनियां हैं च छ ज झ, क ख ग घ, प फ ब भ, ट ठ ड ढ। तो मूर्धन्य क्या होता है, जिसे हम रेट्रोफ्लेक्स कहते हैं। ठीक है, जब जिह्वा दंत मूल के बाद के हिस्से को छूता है, मतलब कि नाक के नीचे का हिस्सा, तो जब जिह्वा थोड़ी ज्यादा मुड़ जाती है और नाक के नीचे के हिस्से को छूती है और तालू में ऐसा लगता है ऊपर के कुछ ठोक रहा हो, तो जब इसका आप महसूस करेंगे, उच्चारण करेंगे, तो देखेंगे कि जब हम च छ ज झ इया कहते हैं तो जिह्वा तालू के पास होती है। अब देखिए तालू कहाँ होता है, दंत मूल के पास होता है। जब आप कोई कठोर चीज खाते हैं, जैसे कि अमरूद खा रहे हैं, सेब खा रहे हैं या हम गर्म चाय पीते हैं, तो तालू जल जाता है, छिल जाता है। लेकिन तालू के बाद जो थोड़ा सा गहरा वाला हिस्सा होता है उसे मूर्धन्य कहते हैं। तो जब किसी वर्ण का उच्चारण करते समय जिह्वा थोड़ा और पीछे जाती है और नाक के नीचे के हिस्से को ऊपर ठोकती है तो उसे मूर्धन्य कहेंगे। तो मूर्धन्य वर्ण में यदि हम च छ ज झ कहेंगे तो यह तालू को छूता है, इसलिए यह हमारे लिए तालव्य बन जाता है। क ख ग घ कहते हैं तो ये इसका उच्चारण करते समय हमारा कंठ प्रभाव होता है, इसलिए यह कंठव्य बन जाता है। जब प फ ब भ कहते हैं तो दोनों होठ एक दूसरे से आके सट जाते हैं, इसलिए ओष्ठ्य बनता है। लेकिन ट ठ ड ढ अगर कहते हैं तो यह हमारे लिए आपकी श्रेणी में आता है मूर्धन्य ध्वनियां, और ये आपकी परीक्षाओं में मैक्सिमम पूछे जाते हैं।
निम्न में से कौन से शब्द में द्वित्व व्यंजन है? क्या रफ्तार में, क्या हिम्मत में, कुम्हार में या उत्साह में? अब द्वित्व व्यंजन क्या होते हैं? जब एक ही व्यंजन का सक्रम प्रयोग हो, एक आधे और एक पूर्ण अक्षर में, तो जहां एक ही वर्ण का दो बार प्रयोग होता है तो उसे द्वित्व व्यंजन या हम उसे आपके कहते हैं आपका ऐसा प्रयोग जैसे हम युग्मक प्रयोग भी कहते हैं। तो द्वित्व व्यंजन को हम युग्मक प्रयोग भी कहते हैं, ठीक है ना, जहां एक ही व्यंजन का दो बार प्रयोग होता है, एक आधा और एक पूरा। ऐसे सिचुएशन में अगर देखा जाए तो ऑप्शन बी आएगा हमारा हिम्मत। लेकिन जो रफ्तार, कुम्हार और उत्साह है, इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम संयुक्त व्यंजन कहेंगे, ठीक है, इसे हम संयुक्त व्यंजन कहेंगे। इसके अलावा एक और होता है जिसे हम संपृक्त ध्वनि कहते हैं, ठीक है। अब संयुक्त व्यंजन क्या होता है, ध्यान से समझिएगा कि जब दो व्यंजन परस्पर एक स्वर की सहायता से प्रयोग होते हैं, जब दो व्यंजन परस्पर एक स्वर की सहायता से प्रयोग होते हैं तब हम उसे क्या कहते हैं? आपका उसे कहा जाता है संयुक्त व्यंजन, ठीक है। देखने वाले बात कि रफ्तार कह रहा है तो र के बाद में अ है, ठीक है, फ के बाद में त है और उसके बाद में आर है, है ना, आ है और यहाँ पर र और अ है। अब सोचने वाली बात है कि जब दो व्यंजन जब दो व्यंजन परस्पर संयुक्त होकर एक स्वर की सहायता से बोली जाती हैं तब उसे संयुक्त व्यंजन कहा जाएगा। तो रफ्तार, कुम्हार, है ना, उत्साह कहता है, ठीक है, ये सभी हमारे लिए संयुक्त व्यंजन है। जब एक व्यंजन का दोनों वर्ण में समान प्रभाव हो कि पहले और उसके बाद वाले, जैसे कि अगर वो संबल कहता है, अगर वो संबल कहता है तो इस हलंत वाले म का प्रभाव स के साथ भी है और ब के साथ भी है। तो जब किसी वर्ण का प्रयोग प्रथम और उसके बाद वाले वर्ण के साथ में होता है तब वहां पर संपृक्त ध्वनि होती है, ठीक है। और इस आधार पर देखा जाए तो यदि वो संपृक्त ध्वनि हो या हमारे लिए आपका द्वित्व व्यंजन का प्रयोग हो, ये मध्य संयोग की श्रेणी में भी आते हैं। अगला प्रश्न कहता है वृत्ताकार स्वर की पहचान कीजिए। ऑप्शन ए है अ आ, ऑप्शन बी है उ उ, ऑप्शन सी है ई ई, ऑप्शन डी है ए ए। वृत्ताकार स्वर क्या होते हैं? ओष्ठाकृति के आधार पर। जब किसी वर्ण का उच्चारण किया जाता है और होठ गोल हो जाता है तो उसे वृत्ताकार कहते हैं। इसे हम गोलाकार भी कह सकते हैं, इसे वृत्तमुखी भी कह सकते हैं, इसे वर्तुलाकार भी कहते हैं। जब आप अ आ का, ई ई ए ए का प्रयोग करते हैं तो होठ गोल नहीं होते, इसलिए ये तीनों अवर्तुलाकार, अवृत्तमुखी या अगोलाकार के श्रेणी में आएंगे। लेकिन ओ उ का उच्चारण है जो हमारे लिए होता है आपके ओष्ठ की गोल आकृति होने से, इसलिए वृत्ताकार स्वर में उ उ दोनों आते हैं। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अब यहाँ से आपके वर्तनी शुद्धिकरण से प्रश्न पूछा गया है।
ये एक ऐसा पक्ष है जहां से आपको नियम जो है वो आपको जानकारी में होना जरूरी है। सारे नियम मेरे द्वारा वीडियो में बताए गए हैं। अगर आपको इन सभी चीज़ों को समझना है, जानना है तो Lecture वीडियो में जाकर आप उसको प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर मैं आपको क्वेश्चंस के माध्यम से सॉल्व कराने की कोशिश कर रही हूँ, परंतु कहीं ना कहीं बहुत गहराई में यदि जाना है तो जब तक हम उनका उच्चारण स्वयं से नहीं करेंगे, नहीं समझेंगे, तो उसे समझ पाना बहुत ही कठिन है। क्योंकि अगर हम अ की बात करते हैं तो अगर हम उस अ की बात करें तो मात्रा के आधार पर वो लघु स्वर है, रचना के आधार पर वो हमारे लिए आपका जो है वो मूल स्वर है। लेकिन अगर हम देखते हैं तो मुखाकृति के आधार पर वो हमारे लिए अर्ध विवृत स्वर हो जाता है। इसी प्रकार जाति के आधार पर सजातीय हो जाता है, नासिक्य के आधार पर निर्नुनासिक्य हो जाता है और आपके उच्चारण स्थान के आधार पर हमारे लिए वो मध्य स्वर होता है। तो एक ही वर्ण की कैटेगरी होती है जिसमें आपको पूरी प्रैक्टिस करना जरूरी है। मानक वर्तनी क्या होती है? शासन के द्वारा मान्य वर्ण के अक्षरों का प्रयोग करके उच्चारण के शुद्धता से यदि हम लेखन की प्रक्रिया करते हैं जिससे वर्तनी शुद्ध हो तो उसे मानक वर्तनी कहा जाता है। इसके लिए नियम क्या होता है कि सबसे पहली बात ध्यान रखिएगा कि उच्चारण की शुद्धता का होना जरूरी है। यदि आपके मानक वर्ण के उच्चारण की शुद्धता नहीं है तो लेखन की प्रक्रिया भी प्रभावित होती है। इसलिए वर्ण अक्षरों के उच्चारण के अनुसार उसके लेखन की प्रक्रिया का होना जरूरी है और जहां शुद्धता में कमी है तो लेखन की प्रक्रिया भी प्रभावित होती है। तो मानक वर्तनी के शुद्ध प्रयोग उच्चारण के आधार पर यदि आप शुद्धता के साथ प्रयोग करते हैं तो उसे मानक वर्तनी कहा जाता है। तो आखिर मानक वर्तनी क्या होती है? उच्चारण के स्वरूप लेखन की प्रक्रिया को क्या कही जाती है? वर्तनी कही जाती है। अगर पर उच्चारण में गलती है तो लेखन की प्रक्रिया भी प्रभावित होती है और इसी से संबंधित प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। ऑप्शन वन क्वेश्चन नंबर वन कहता है निम्न में से सही वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए। अंतर्गत, अंतर्गत, अंतर्गत या अंतर्गत, इनमें से आपको शुद्ध पहचान। अब अगर हम इसका उच्चारण करें तो मैंने अभी आपको बताया कि दो वर्ण के बीच में यदि हलंत वाला र आ रहा है तो ये बाद में जुड़ गया, ठीक है। तो अब अगर हम इसे पढ़ेंगे तो अंतर्गत हो जाएगा, तो ये हमारे लिए नहीं है। इसी प्रकार अंतर्गर्त हो जाएगा, ये हमारे लिए नहीं है। अंतर्गत ये शुद्ध नहीं है, इसलिए अंतर्गत कहते हैं। यानी कि अंत तो त और र के बीच में, अगर ग के बीच में है तो इसीलिए ग के ऊपर आरएफ वर्ण है, तो ये हमारे लिए ऑप्शन नंबर डी अंतर्गत शुद्ध है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, निम्नलिखित में से सही वर्तनी का चयन कीजिए। हाथीनी के बच्चों का झुंड जा रहा है, तो इसमें शुद्ध क्या होगा? क्या हथीनी होगा, क्या हथनी होगा, कि हथीनी होगा, कि हाथीनी होगा? तो हथीनी नहीं बल्कि आपकी हाथीनी नहीं बल्कि ऑप्शन सी हथीनी होती है। हाथी पुल्लिंग शब्द है और हथीनी जो है वो स्त्रीलिंग शब्द है, जहां छोटी ई की मात्रा लगती है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सही वर्तनी वाला शब्द चुनिए। ये बहुत पूछा जाता है।
ठीक है, अभी भी कुछ परीक्षाओं में लगातार दो बार ये पूछा गया। एक है आपका उज्जवल, इसके शुद्ध रूप क्या है, ठीक है। पहली बात कि अगर हम बात कर रहे हैं ऊ की तो ध्यान रखिएगा, यदि वो ऊर्जा कहता है, ठीक है, अगर वो उष्मा कहता है, ठीक है, अगर वो ऊंट कहता है, ठीक है, तो ऊर्जा, उष्मा, ऊंट कहता है तो दीर्घ ऊ की मात्रा होगी। लेकिन अगर वो उत्सव कहता है, ठीक है, इसी प्रकार उत्सव कहता है, इसी रूप में अगर वो हमारे लिए आपके उत्सव कह रहा है, ठीक है, उदय कह रहा है, तब हमारे लिए यहाँ छोटे ऊ की मात्रा का प्रयोग किया जाएगा। तो ध्यान रखने वाली बात है कि उज्ज्वल नहीं है बल्कि उज्ज्वल है। अब देखिए अगर आप इसको पढ़े तो उज्ज्वल है क्योंकि वह पूरा है, ठीक है, इसी प्रकार उज्ज्वल है, अगर आप इसको पढ़ते हैं उज्ज्वल है और हम क्या बोलते हैं उज्ज्वल, क्योंकि यहाँ पर दो ज है जो इस्तेमाल करते तो उज्ज्वल कहते हैं, तो ये शुद्ध रूप है। निम्न शब्दों में अशुद्ध शब्द को चुनिए, इसमें से दिया है उज्ज्वल, उपर्युक्त, अनुग्रहित या निरोग, इनमें से अशुद्ध शब्द कौन सा है? तो देखने वाली बात है कि इसमें उज्ज्वल है जो अशुद्ध रूप में है, क्योंकि उज्ज्वल का शुद्ध रूप ये होता है। पूजनीय का शुद्ध रूप क्या है? पूजनीय तो पूजनीय नहीं होता है बल्कि होता है हमारे लिए आपका ऑप्शन पूजनीय। और देखा जाए तो इस तरह के प्रश्न आपको हमेशा पूछे जाते हैं। निम्न में से शुद्ध वर्ण का शब्द का पहचान कीजिए, निम्न में से अशुद्ध शब्द का पहचान कीजिए, इस सारे पक्ष आपको पूछे जाते हैं। तो आज के Lecture वीडियो के माध्यम से वर्णमाला और वर्तनी से संबंधित चीजों को मैंने बताया। वर्तनी के बहुत सारे नियम हैं। पहली बात कि जिस तरह का उच्चारण है वैसा ही लिखा जाना जरूरी है। जैसे वर्ण का प्रयोग किया जाएगा वैसा उच्चारण के अनुसार उसके लेखन की प्रक्रिया होगी। तमाम प्रकार के वर्तनी से संबंधित नियम होते हैं कि क्षत्रिय का क्ष, आपका छाते का छा, उसी प्रकार वचन का व, बकरी का बा, उसी प्रकार आपका शक्कर का शा, षटकोण का शा, इसी सभी रूप में अणा और आपके अड़ा में, इसी प्रकार आपके अणा और न में अंतर होता है, ईया में अंतर होता है। सारे नियम अगर आपको जानने हैं तो मेरे Lecture वीडियो में आप जाएंगे तो ये सारी चीजें आपको डेप्थ में मालूम होगी। ठीक है, आज के Lecture वीडियो में एक कोशिश मैंने की है जहां मैं आपको सारी चीजों को एक नियम के अनुसार बता सकूं। ये बहुत बड़ा टॉपिक है, इसे हर प्रकार के प्रश्न हर प्रकार के परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए आज का Lecture थोड़ा सा Lecture जो है वो बड़ा हुआ है। उम्मीद करती हूँ कि मैं आपको समझा पाई होंगी। तो आज से इसी मंत्रा को ध्यान में रखिएगा कि किसको किस प्रकार कहाँ कैसा प्रयोग करना है, इन सभी को एमसीक्यू के माध्यम से शॉर्ट क्विक तरीके से हम इसको समझते हुए चलेंगे। तो आज के Lecture वीडियो सेकंड नंबर थे और हमारे लैंग्वेज का नाम हो जाएगा Hindi FTR से लैंग्वेज मंत्रा, जिसके अंतर्गत हम एमसीक्यू के माध्यम से ही सारे नियमों को मंत्रों के माध्यम से, नियमों के माध्यम से, सिद्धांतों के माध्यम से Hindi भाषा को बहुत सरल तरीके से समझेंगे। तो ऐसे ही मेरे साथ बने रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मेरे सभी बच्चों को मेरे साथ अब तक जुड़े रहने के लिए thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।